चलिए भाई, हाईवे के आज के लेक्चर में हम लोग को रोड Geometrics पढ़ना था, या ज्योमेट्रिक डिजाइन ऑफ रोड इस चैप्टर का नाम आप कह सकते हैं। उसमें कुछ पॉइंट्स हमने लिख रखे हैं जिसको आज के लेक्चर में हम लोग को डिस्कस करना है। ये देखिए चैप्टर थोड़ा सा लंबा है तो इसमें एक एक चीज़ को वन बाई वन समझते जाएंगे, ठीक है ना। तो अभी तक आप लोग अगर रोड के बारे में बिल्कुल नहीं पढ़े हैं तो चलिए सबसे पहले रोड के बारे में, अच्छा क्लासिफिकेशन मैंने करा रखा था, आईआरसी का भी करा रखा था, और नोट्स अगर आपने देखा होगा तो कंट्री रोड, टाउन रोड, इन सब के बारे में भी हमने क्लासिफिकेशन कराया था। आप चाहें तो पहला चैप्टर अपना और इसका नोट्स का खोल करके देख लीजिए कि पहले चैप्टर में क्लासिफिकेशन कैसे हुआ। अब अब बात आती है क्लासिफिकेशन में। अगर आप लोगों ने देखा होगा रोड में क्लासिफिकेशन वाला टॉपिक, तो उसमें अलग अलग तरीके से सड़कों को बांटा गया था, ठीक है ना, जिसमें देहाती सड़कें या नगरीय सड़कें, हिली रोड, इस टाइप से क्लासिफिकेशन किया गया था। अब देखिएगा ध्यान से, आज के टॉपिक में पढ़ना क्या क्या है उस पर बात करेंगे अभी कि सारे सड़कों का क्रॉस सेक्शन अलग अलग होता है। Glossary of terms used in road geometrics and their importance, ये टॉपिक है रोड Geometrics में सबसे पहला टॉपिक है glossary of terms used in road geometrics and their importance. इसका मतलब हुआ कि जितने भी टर्मिनोलॉजी यूज होती हैं रोड Geometrics में उनके बारे में बताया जाएगा, यानी उनकी ग्लॉसरीज होंगी, यानी उनकी शब्दावली जो कहते हैं, या उनके बारे में जो शब्दावली का अर्थ होता है वो समझेंगे। कह रहा है क्या क्या है वो सब, तो कह रहा है राइट ऑफ वे है, फॉर्मेशन विड्थ है, रोड मार्जिन है, रोड शोल्डर है, कैरिज वे है, साइड स्लोप है, curbs, formation level, camber and gradient. इतना टॉपिक आज हम लोग इस लेक्चर में कवर कर लेंगे, क्या है और कितना रखना सूटेबल है, कहाँ दिया जाता है, ये सारी चीजें, ठीक है ना। क्रॉस सेक्शन आपके सामने मैंने बना रखा है एक ऐसी सड़क का जो आउटर में है, मतलब शहर से बाहर है, टाउन रोड में नहीं है बिल्कुल, ये एक हाईवे है, नेशनल हाईवे इसको या फिर स्टेट हाईवे हो सकता है, जो शहर से बाहर है, टाउन के अंदर नहीं है। टाउन के अंदर वाला हिसाब अभी बताऊंगा, ठीक है ना। तो ये हिसाब बना हुआ है। सबसे पहले इसमें हम लोग बात करेंगे सबसे पहला टॉपिक कि इसमें जितने नाम दिए गए हैं सबको समझना है। ये लिखा गया कि इन नामों के बारे में आप समझिए। एक चीज होती है इसमें रोड मार्जिन। रोड मार्जिन क्या होता है यहाँ समझिएगा जरा। यहाँ पे देखिए, सड़क पे चलने का काम, जो ये सड़क का क्रॉस सेक्शन आपको दिख रहा है ना, उसमें सड़क पे चलने का काम केवल इतना ही दूरी पर होता है। This metallic portion of road is called carriage way और पेवमेंट। सड़क के इस जो धात्विक भाग है, मेटालिक पोर्शन का मतलब होता है जहां पर हार्ड हो, यानी जो देखे होंगे सड़क में जो बीच का भाग होता है, सबसे शहरों में तो नहीं समझ में आता है, सड़क में जो सबसे बीच का भाग होता है जिस पर गाड़ियां दौड़ती हैं तेजी से, उस इस वाले पोर्शन को हम लोग कहते हैं पेवमेंट या कैरिज वे। इस पोर्शन को कहते हैं पेवमेंट या कैरिज वे। बात समझ में आ गई ना।
और अब देखिएगा यहाँ पे पेमेंट या कैरिज वे के अगल बगल हम लोग शोल्डर्स बनाए हुए हैं। शोल्डर्स का मतलब देखिए पूरे टर्मिनोलॉजी को ध्यान समझिएगा, ये इन्हीं को कहते हैं जो सड़क के बगल में थोड़ा थोड़ा जगह रहता है उनको बर्म या शोल्डर कहते हैं। इनको बर्म या फिर हम लोग इनको शोल्डर कहते हैं। इस वाले पोर्शन को, जो ये वाला हिस्सा है जिस पर यूजुअली तो गाड़ियां नहीं चलती हैं, लेकिन ये एक इनका देखिए इनका फंक्शन होता है बर्म का, ये एक सर्विस लेन का भी काम करते हैं, प्लस सड़क के पेवमेंट को बचाते हैं। किससे, जैसे मान लीजिए अगर सोचिए यहाँ पे ये नहीं रहा होता तो ये सड़क जो बिल्कुल सीधी रहती तो गाड़ियों के दबाव से साइड में ढह जाती। मतलब यहाँ पर जब लोड लगेगा बीच में तो ये साइड में खिसकेगा कि नहीं खिसकेगा, लेटरल इस पे प्रेशर आएगा और लेटरल प्रेशर की वजह से क्या हो जाएगा, ये खिसक जाएगा। बात समझ में आ रही है ना? तो उससे बचने के लिए जो है बर बनाए जाते हैं टेक्निकली, और साथ में एडिशनल वो ये काम करते हैं कि कोई गाड़ी खराब हो गई है या उसमें दिक्कत आ गई है तो साइड में ले जाके इन पर गाड़ियों को खड़ा किया जा सकता है। ये एक इमरजेंसी सर्विस लेन का काम करते हैं, यानी बर्म, बर्म या फिर जो होता है आपका शोल्डर, उनका फंक्शन क्या है, उनका फंक्शन होता है, मतलब पहला फंक्शन इनका क्या है, कैरेज वे को टूटने से बचाना, मतलब prevent, prevent erosion of, erosion of carriageway, carriageway. और दूसरा काम है serves as, serves as emergency lane, emergency lane. एक इमरजेंसी लेन की भी बात करते हैं। लेन का मतलब क्या होता है, लेन मतलब होता है, जैसे आप सड़क के बारे में सुने होंगे कि कितने लेन की सड़क है, एक लेन, दो लेन, चार लेन। इसका मतलब क्या होता है, एक, एक लेन का मतलब होता है एक चौड़ाई जिस पर गाड़ी रन कर सकती है, ठीक है ना। लेन का मतलब होता है कि एक चौड़ाई जिस पर गाड़ी रन कर सकती है उसको लेन कहते हैं। जैसे अभी ये कहा नहीं जा सकता कितने लेन की है, लेकिन मान के चलिए एक लेन है, इधर से गाड़ी जाएगी, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। एक लेन की जो सड़क होती है उस पर पास लेने में दिक्कत आती है, तो ये सर्विस लेन के साथ साथ यहाँ पे ओवरटेकिंग का भी सहायता हम लोग को देते हैं। जैसे गाड़ी आप जा रहे हैं, सिंगल लेन की रोड है, सामने से कोई गाड़ी आ गई तो कैसे निकलेंगे, तो एक आदमी हल्का सा कटता है किस पर, बर्म पर, दूसरा भी बर्म से, और पास लेके निकल जाते हैं। बात समझ में आ रही है ना। ओवरटेकिंग के लिए या गाड़ियों के पास होने के लिए भी सुविधा कौन देता है, बर्म आपका देता है सिंगल लेन की सड़कों पर। बाकी डबल लेन की सड़कें तो भाई आगे पीछे करके निकल जाएंगे, लेकिन सिंगल लेन की सड़कों पर बर्म क्या करता है, बर्म सुविधा देता है ओवरटेकिंग का या फिर गाड़ियों के पैसेज का, मतलब पास होने का, एक दूसरे को क्रॉस करने का। बात समझ में आने? तो सड़क के बगल में होता है बर्म, बर्म से बर्म और सड़क को मिला करके जो ऊपर, जैसे ये फिलिंग में रोड है, जैसे ये अगर आप देखें ध्यान से तो ये ग्राउंड लेवल आपका ये लेवल पे है, ये ग्राउंड लेवल है, जहां ये पेड़ लगा हुआ है ना, ये ग्राउंड लेवल है।
तो ग्राउंड लेवल से ऐसे मिट्टी भरी गई होगी पूरी, बीच में बनाया गया होगा आपका कैरिज वे या पेवमेंट, उसके अगल बगल बर्म। तो बर्म दोनों तरफ के बर्म और कैरिज वे को मिला के जो सबसे ऊपर की चौड़ाई होती है उस चौड़ाई को हम लोग कहते हैं क्या, उस चौड़ाई को हम लोग क्या कहते हैं, फॉर्मेशन विड्थ। उस चौड़ाई को हम लोग क्या कहते हैं, फॉर्मेशन विड्थ। फॉर्मेशन विड्थ का मतलब होता है पेवमेंट या कैरिज वे और प्लस बर्म की बात करते हैं हम लोग। तो इतना समझ में आया कि बर्म क्या होता है, बर्म कैरिज वे के दोनों साइड में दिए जाने वाले अतिरिक्त चौड़ाई है। लगभग बर्म की चौड़ाई कितनी मानी, अच्छा जो क्या करता है, जो पेवमेंट को क्षतिग्रस्त होने या कटने से बचाता है, साथ साथ इमरजेंसी लेन का भी काम करता है, और उसके बाद गाड़ियों के सिंगल लेन की रोड में गाड़ियों को ओवरटेक करने में या पास कराने में भी मदद करता है। इसके यहाँ पे एक चीज समझिएगा ध्यान से, तो बर्म का ये फंक्शन आपको समझ में आया। अब फॉर्मेशन विड्थ किसको बोलते हैं, तो फॉर्मेशन विड्थ जो आपका होता है, फॉर्मेशन विड्थ का सिंपल सा हिसाब है, फॉर्मेशन विड्थ कितना होता है, तो ये होता है पेवमेंट, यानी पेवमेंट मतलब the metallic mid portion of road plus berms. Berms मतलब दोनों साइड के बर्म्स को हम लोग शोल्डर भी बोलते हैं, बर्म्स को हम लोग शोल्डर भी बोलते हैं। शोल्डर मतलब एक तरह से कंधे का काम करते हैं ना, तो इसलिए इनको शोल्डर भी बोलते हैं। बात समझ में आ रही है ना? तो इतना समझ में आया बर्म तक का हिसाब क्या होता है यहाँ पे। अब ये अच्छा फॉर्मेशन विड्थ क्या होती है, तो एक रोड की फॉर्मेशन विड्थ कई पेमेंट रहते तो सारे पेमेंट मिला करके, ठीक है ना। अब आगे देखिए, अच्छा अब फॉर्मेशन विड्थ के बाद अब अगली चीज क्या यहाँ पे आपकी आ रही है उसको ध्यान दीजिएगा। एक अच्छा फॉर्मेशन विड्थ के बाद यहाँ पे जब गए बर्म से नीचे तो ये आपकी है साइड स्लोप्स, ये आपकी क्या है, साइड स्लोप्स, साइड स्लोप्स इनको कहते हैं साइड स्लोप। अब यहाँ पे इसके बारे में समझ लीजिएगा, साइड स्लोप जो आपका होता है, एक सेकेंड इसको रन दीजिए, जो आपका साइड स्लोप होता है, साइड स्लोप ये क्यों दिए जाते हैं, जाहिर सी बात है इकट्ठे अगर सीधे वर्टिकल रखा जाएगा तो फिलिंग में रहेगा तो कट जाएगा, कटिंग में रहेगा तो भी ढह जाएगा। साइड स्लोप कितना रखा जाता है, ये क्या होता है, इससे ज्यादा ये कितना रखा जाता है, तो जनरली फिलिंग में, फिलिंग में जो साइड स्लोप होती है वो कितनी रखी जाती है, वो लगभग, वो लगभग टू इज टू वन लगभग के आसपास, या फिर दूसरा या फिर one point five is to one, ये दोनों में से कोई एक रखा जा सकता है फिलिंग में। अगर तगड़ा दिक्कत मतलब ज़्यादा मिट्टी जो है खराब है, मतलब ज़्यादा ढह जा रही है, विश्राम कोण उसका कम है, उस केस में ये रखा जाएगा, मतलब जितना ही डिस्टर्ब सॉइल रहेगी यानी फुल्की सॉइल रहेगी तो ये, नहीं तो अगर अच्छी है जिसकी अच्छा है उसका एंगल ऑफ रिपोज तब वो रख सकते हैं आप। इसी तरीके से अगर कटिंग में ये रोड होती, कटिंग का मतलब अच्छा अगर ये सड़क ऐसे भर के बनाई, यहाँ ग्राउंड लेवल देखिए इस जगह पे है, ये आपका जीएल है, ठीक है ना, ग्राउंड लेवल ये है, तो इससे ऊपर मिट्टी का भराव करके बनाया गया तो ये फिलिंग में रोड है। अगर ये ऐसे रोड रहा होता, नीचे ऐसे काट के बनाया गया होता कटाव में, तो कटाव के समय जो निचले तल पे लेवल होता है उसको फॉर्मेशन लेवल कहते हैं। फॉर्मेशन लेवल भराव में है तो ये है, अगर कटाव में होता तो कटाव में सड़क ऐसे बनी होती, कटाव में ऐसे बनी होती, ये इसका पेमेंट होता, ये ऐसे कैम्बर वगैरह होते इसमें और इधर नालियां होती। तो इस समय फॉर्मेशन विड्थ का काम ये दूरी करती, बात समझ में आ रही है ना। तो ये कटाव वाली सड़क के लिए फॉर्मेशन विड्थ का काम करता। तब इसकी जो साइड स्लोप है ये वाली, वो कितनी रखी जाती, तो वो कटाव में यानी कटिंग में जब सड़क होती तब के केस में ये वन इस टू वन रखी जाती है, वन इस टू वन। लेकिन अगर रॉकी सॉइल है, रॉकी मतलब मतलब चट्टानों वाली मिट्टी काफी हार्ड है, तो हाफ इस टू वन का भी रख सकते हैं। अब ये होता क्या है, ये सब ये सब ढाल वगैरह होते क्या है, इसको ध्यान समझिएगा जरा। ये सीधा कहता है कि आप आगे जितना जा रहे हैं, जैसे दो मीटर, तो एक मीटर डाउन हो गए तो या अप हो गए, तो इस ढाल को कहेंगे हम लोग टू इस टू वन की स्लोप। दो हॉरिजेंटल में एक वर्टिकल को कहेंगे दो इस टू वन। अगर ये अगर यही एक में एक का होता तो यहीं से एक गए होते, और यहां समझिएगा एक में एक की ढाल होती तो ये ढाल ये एक होता, यहां से यहां तक ये एक हुआ, ये भी एक हुआ, ऐसे मिलाते। तो देखिए अब ये ढाल बढ़ गई, ये ये थोड़ा स्लोपी है ऐसे है, लेकिन ये क्या हुआ ऐसे और ज्यादा बढ़ गया ढाल। अगर आधे में एक करेंगे तब तो ये और ज्यादा ऐसे एकदम सीधा होने लगेगा, तो ये लाइन एकदम सीधा होने लगेगा। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब हुआ कि ढाल जो होती है वो समझ में आ गया आपको कि साइड स्लोप किसको कहते हैं और साइड स्लोप कितना कितना रखना चाहिए लगभग, मतलब वो रखा जाता है two is to one, one point five is to one लगभग साइड स्लोप को। कटिंग में वन इज टू वन रखा जाता है, लेकिन अगर कठोर मिट्टी हो, काफी रॉक वाली सॉइल हो, तो उसको हाफ इज टू वन का भी आप रख सकते हैं। बात समझ में आ गई ना कि यहाँ पे कहाँ कहाँ क्लियर हो रही है। तो अब साइड स्लोप का कहानी हुआ। अब देखिए साइड स्लोप के बाद जब नीचे आएंगे तो trees are an essential part of road, मतलब अगर सड़कों पे पेड़ लगा दिए जाएं तो उसके बहुत सारे फायदे होते हैं। पेड़ की जड़ें जो है ना वो रोड को बांधे रखती हैं। एक तो टेक्निकल ये बात हुआ कि पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो रोड की मिट्टी को खिसकने से रोकती हैं, यानी उनको बांधे रखती हैं अच्छे तरीके से, मतलब ये इतना बड़ा फायदा। दूसरा, सड़क पर आने जाने वाले लोगों के लिए वातावरण अच्छा बना रहता है और किसी को रुकना हो तो छाया भी मिल जाती है। बात समझ में आ रहा है ना? मतलब कहानी सिंपल सी है कि पेड़ों का जो मेन ये क्या है, काम क्या है, उनका मेन काम होता है कि ये पूरे को स्टेबल रखना, मतलब बांधे रखना। जड़ें जब अंदर अंदर जा करके बांधती हैं पेड़ों की तो काफी अच्छा मिट्टी का कटाव रुकता है और सड़क डिस्टर्ब होने से बच जाती है। बारिश वारिश जब होने लगती है तो अगर पेड़ ना रहे तो ये सड़क पूरी कट करके मिल जाएगी, एक का एक बराबर हो जाएगा। लेकिन ये पेड़ ही हैं जो इनको रोके रखते हैं। इसलिए पहली बात कि पेड़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने अगल बगल रखिए। देखिए जीवन में ना जितनी भी दिक्कतें आ रही हैं, जितनी भी ये प्राकृतिक दुर्घटनाएं हम लोग के साथ हो रही हैं, उसका सबसे बड़ा रीजन जो है वो पेड़ों की कटाई है। ये अंदर की बात है, इसको कोई एक्सेप्ट करने के लिए तैयार छोटे स्तर पर समझ में आता है, लेकिन ये हमको कितनी सहायता देते हैं इसका कोई मतलब हिसाब किताब नहीं है। तो तकनीकी रूप से सहायता ये हुआ, और प्लस एक ऐसे सोचा जाए तकनीकी के अलावा तो भाई पेड़ों से रास्ता कितना खूबसूरत हो जाता है कि लंबा से लंबा रास्ता में अगर पेड़ों से घिरा हुआ हो तो दूरी नहीं लगती है। दूसरा चीज, बहुत खुशनुमा मौसम बना रहता है, मूड आदमी का अच्छा रहता है, मतलब something that is not technical but very essential. मतलब ये चीज आपको समझनी पड़ेगी कि ये वो हैं जो चार्म हैं, इस धरती के चार्म हैं। मतलब आपको पता तो नहीं चलेगा कि ये आपको खुश कर देते हैं। कुछ हरे भरे पेड़ों को देखिए, आप ऐसे ही खुश हो जाएंगे, मतलब बिना किसी रीजन के। और ऐसे पक्के पक्के बिल्डिंगों को देखिए, ऐसे ही डिस्टर्ब रहता है दिमाग। तो इस वजह से इनका इनका टेक्निकल काम भी समझ गए, और एक आपका इसेंशियली माइंड के लिए भी अपना एक अच्छा। अगर आपको ये लगता है कि ये ये त, मतलब ये ये बात तो सर कॉपी में लिखने वाली नहीं है कि दिमाग बिल्कुल लिखने वाली है। मतलब देखिए एक चीज होता है ना, नीरसता जिंदगी में जो जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण होता है वो मोनोटोनियस चीजों को अवॉइड करता है। मतलब आपको एक चीज जान के आश्चर्य होगा कि आप सोचेंगे सर ठीक है पेड़ बांधे रखते हैं रोड को, लेकिन किताब में थोड़ी लिख देंगे कि पेड़ों वाले रास्ते से मन खुश रहता है। बिल्कुल लिखना है, आप इसको लिख सकते हैं और ये सही बात है। क्यों है मैं इसको आपको जरा समझा दूं। कभी भी जब कोई डिजाइन किसी चीज का बनता है ना, डिजाइन का मतलब देखिए, डिजाइन का कॉन्सेप्ट डिप्लोमा में है ही नहीं है। मतलब अगर आप, मैंने जब एएमआई किया था तो उस समय मैंने डिजाइन की किताब पढ़ी थी। तो डिजाइन करते समय हम लोग एक चीज जान लें कि डिजाइन का कॉन्सेप्ट बड़ा यूनिक था। किसी चीज में डिजाइन क्यों करना है, उसको क्यों बनाना ही है सबसे पहले। तो जब हम बात करते हैं इनोवेशन की, इनोवेशन का मतलब होता है कि उसमें एक सेशन परफॉर्म किया था ब्रेन स्टॉर्मिंग का। अब ब्रेन, ये इतना ज़्यादा मैं नहीं बोलूँगा, फिर हर वर्ड को समझाना पड़ जाएगा। मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब डिजाइन उभर के आता है तो आवश्यकता पहले ढूंढी जाती है, और जब डिजाइन करते हैं तो कोई चीज़ हमारे लिए सही हो, लाइक ठीक हो, बट उसके साथ साथ that should be charming and that should be loving as well. मतलब वो हमें पसंद भी आना चाहिए, इसका भी बड़ा ध्यान रखते हैं लोग। बात समझ में आ रही है ना? मतलब सेम ही दो प्रोडक्ट हैं लेकिन एक ज़्यादा यूज हो, जैसे एक सिंपल सी बात, व्हाट्सएप है और उसके अलावा कोई और चैटिंग साइट है, ठीक है ना, तो वो भी सारे फीचर्स देगा ये भी, लेकिन व्हाट्सएप ज़्यादा चलेगा। मतलब कुछ तो ऐसा है उसमें, जबकि सारे फीचर्स अवेलेबल हैं, मोस्टली फीचर्स ऐप में अवेलेबल हैं, बट फिर भी व्हाट्सएप ज़्यादा, क्योंकि कुछ तो है, कुछ तो उसने वर्क किया है जो हमारे मन को वो जीत लेता है हमेशा। तो ऐसी कई चीज़ें हैं। आप डिसएग्री तो कर सकते हैं, बट अब कोई खाना बना हो बहुत अच्छे से बना हो, बट उसमें उसको सजाया ना अच्छे से गया हो, तो ये चीजें है ना, ये सजावट का भी काम करते हैं। ये केवल तकनीकी रूप से रहना नहीं चाहिए, मतलब अच्छा काम कर रहा है प्लस अच्छा दिख भी रहा है। जब भी कोई डिजाइन का कॉन्सेप्ट हम लोग के सामने उभर के आता है तो हमको इन सारे चीजों के साथ साथ, इन सारी चीजों के साथ साथ इस चीज का भी ध्यान रखना जाता है कि जो भी प्रोडक्ट बन रहा है वो प्रोडक्ट सही होने के साथ साथ सुंदर भी हो। इस पर बड़ा वर्क किया जाता है। इससे और एक चीज समझिएगा, जैसे सड़क को कभी भी तीन किलोमीटर से ज्यादा सीधा बिल्कुल नहीं बनाया जाता है। ये ये बहुत रेयर है, नहीं करना चाहिए, मतलब कोशिश की जाती कि ना रहे, मोड़ रहने चाहिए। क्यों? क्योंकि ड्राइवर जब एक सीधी सड़क पे कंटिन्यू गाड़ी ड्राइव करता है, तीन किलोमीटर से ज्यादा अगर गया तो ये चांस है कि वो वो सो सकता है, वो नीरसता को मतलब वो हो सकता है कि दिक्कत। हालांकि दुनिया में ऐसी सड़कें हैं जो बिल्कुल सीधी कुछ किलोमीटर तक हैं, लेकिन वो वो बहुत खतरनाक हैं, वहां पर नीरसता आने से जो है एक्सीडेंट के चांसेस क्या होते हैं, बढ़ जाते हैं। तो ड्राइवर को एक्टिव रखने के लिए जानबूझ के सड़कों को मोड़ा भी जाता है, ये चीज जान लीजिए आप। ये नहीं कि सड़कें हमेशा सीधा मिला दी जाए, ड्राइवर को एक्टिव रखने के लिए सड़कों का मुड़ाव दिया जाता है जानबूझ करके कि मुड़ती रहे सड़कें जगह जगह। बात समझ में आ रहा है मेरी आपको? तो अब यहाँ पे आपने इन चीजों को समझा कि ये पेड़ सुंदरता का भी काम कर रहा है। बगल में नाली है, जितना भी पानी सड़क पे, देखिए सड़क के अंदर अगर पानी चला गया, पेवमेंट के अंदर चला गया तो मिट्टी में फूला होगा और सड़क उखड़ जाएगी आपकी। तो उससे बचने के लिए जो पानी गिरता है उन पानी को क्या करते हैं हम लोग, नालियों में यहाँ पे इकट्ठा करके कहीं ड्रेन आउट करके निकाल ले जाते हैं। तो जो साइड की नालियां होती हैं, जो साइड ड्रेन्स होती हैं, उनका मेन काम क्या होता है, तो जो भी पानी जो है वो <clears throat> एक सेकंड रुक जाइएगा जरा। अब देखिए आगे का हिसाब इसके साथ साथ, अच्छा अब इसमें से हम लोग मिलाते जाएंगे चीजें क्या क्या कवर होंगी। अच्छा ठीक है, पहले उसको खत्म रुक हो गया। अब यहाँ पे जो ये वाली चौड़ाई हुई फॉर्मेशन वाला हो गया। अच्छा यहाँ तक का पेड़ के बाद जो साइड में नालियां हैं उनके बाद कुछ दूरी के बाद एक पत्थर या ऐसे पिलर बना दिया जाता है, इसको रोड बाउंड्री पिलर कहते हैं या रोड लैंड की बाउंड्री कहते हैं। सड़क असल में यहाँ तक गवर्नमेंट लेती है जमीन कि हम, या कोई भी एक्विजिशन जो होता है, लैंड एक्विजिशन यानी भूमि का जो अधिग्रहण होता है वो यहाँ तक का होता है। उसमें क्या क्या शामिल रहता है इस अधिग्रहण में, ये पूरा जो सड़क होती है इस पूरी चौड़ाई को हम लोग राइट ऑफ वे कहते हैं। इस पूरी चौड़ाई को हम लोग क्या कहते हैं, राइट ऑफ वे कहते हैं। बात समझ में? अब ये राइट ऑफ वे अलग अलग तरह की सड़कों के लिए अलग अलग होता है। लाइक अगर ये स्टेट हाईवे होता तो अलग होता। जेई में यही सब होता है कि कितना होता है ये पूछा जाता है, और वो डेटा अगर मैं अभी आपको लिखवाऊंगा वो लिखने का है और याद करने का, उसमें कुछ भी ऐसा समझने वाली चीज नहीं है।
राइट ऑफ वे होता है, ये डिप्लोमा में आपने समझ लिया, लेकिन राइट ऑफ वे कितना रखा जाएगा किस सड़क के लिए वो आपको बाद में समझ में आएगा। जब इंजीनियर जूनियर तैयारी करेंगे तो उस समय आपको डेटा रटना पड़ेगा। कुछ चीजें मैं अभी समझाते चलूंगा, कुछ चीजें उस समय आपको रटना पड़ेगा। तो राइट ऑफ वे जब लैंड एक्विजिशन होता है, मतलब भूमि का अधिग्रहण करती है गवर्नमेंट, तो कहां से कहां तक की चौड़ाई को राइट ऑफ वे, मतलब इतना सब कुछ करके यहां से यहां तक की दूरी को ले लेती है गवर्नमेंट। उसके बाद इसके बाद की लाइन होती है सेटबैक डिस्टेंस के बाद। जैसे रोड के लिए सड़क को इतना चाहिए, लेकिन जानते ही हैं सरकार ने इतनी सड़क ली तो आदमी तो उसमें घुसेगा ही जाके, आदमी का क्या काम है, उसी में जाके जहां तक रहता है उसके बाद लगता है घुसने। तो इसलिए सरकार ये चाहती है कि जहां इसकी बाउंड्री पिलर हो उससे कुछ दूरी के बाद, कुछ दूरी के बाद बिल्डिंग लाइन हो। बिल्डिंग लाइन का मतलब जहां से आप कुछ बना सकते हैं, बिल्डिंग लाइन। और बिल्डिंग लाइन से ये दूरी को हम लोग सेटबैक डिस्टेंस कहते हैं। सेटबैक डिस्टेंस मतलब, सेटबैक डिस्टेंस का मतलब इसके बाद ही आप कोई कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। मतलब रोड का भले ही ये जगह है, लेकिन उसके बाद कुछ दूरी सेटबैक डिस्टेंस छोड़ करके तब आप बिल्डिंग का अपना काम जो है वो शुरू कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है ना? तो ये रोड का टिपिकल क्रॉस सेक्शन है। इसमें कुछ चीजें समझें, कुछ चीजें नहीं समझे, अभी बता रहे हैं क्या क्या समझ लिए। राइट ऑफ वे समझें। राइट ऑफ वे मतलब सड़क, सरकार द्वारा अधिग्रहित की गई भूमि की कुल चौड़ाई जिस पर सड़क का निर्माण होना है, जिसमें उसकी सारी मार्जिन शामिल है, राइट ऑफ वे कहलाता है। बात समझ में आ रही ना? Right of way. Formation width समझ में आ गया, ये फॉर्मेशन विड्थ आपका है। रोड मार्जिन, इस रोड पर जहां गाड़ी चल रही हो उसके अलावा इधर जितनी चीजें हैं ना, जैसे बर्म हुआ, शोल्डर हुआ, कर्व हुआ, फुटपाथ हुआ। फुटपाथ इसमें नहीं दिखा आपको। फुटपाथ क्या बाहरी सड़कों पे होता है? फुटपाथ शहर के अंदर होता है। जो शहर के अंदर की सड़कें होती हैं उनकी बनावट ऐसी नहीं होती है। उनकी बनावट कैसी होती है मैं अभी बता रहा हूं, बस इतना जान लीजिए कि फुटपाथ है, बर्म है, या फिर जितनी भी मार्जिन, मार्जिन मतलब जो गैप छोड़े गए हैं, और यहां से आखिर गाड़ी तो इतने पे चलनी है, फिर यहां से ये सब रोड के ही तो पार्ट हैं, तो इन सबको कहते हैं हम लोग रोड मार्जिन। इन सबको क्या कहते हैं हम लोग? रोड मार्जिन कहते हैं। अब रोड शोल्डर क्या होता है ये भी आप समझ गए, बर्म को ही रोड शोल्डर कहते हैं। रोड शोल्डर का मेन फंक्शन क्या है, और ये सब आपको नोट्स में लिखा हुआ मिल जाएगा, ये सारा आपको नोट्स में लिखा हुआ मिल जाएगा। बाद में समझ शोल्डर, कैरिज वे क्या होता है, पेमेंट, वो भी समझ गए आप। साइड स्लोप क्या होती है वो भी समझ गए। अभी नहीं समझने में हुआ आपका curve. Formation level, formation level किसको बोलते हैं? जिस तल पर रोड बनता है, जो भी सड़क वगैरह बनती है ना, वो हमेशा एक हाइट पर बनती है, ताकि अगल बगल के क्षेत्रों में बाढ़ से जब पानी का लेवल बढ़े भी तो सड़क पे पानी ना आ पाए। तो जिस लेवल पर रोड का फॉर्मेशन विड्थ बनाया जाता है, एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग अगर अभी अभी पढ़ेंगे आप समझेंगे सब, वो आपका फाइनल ईयर में है, तो आप समझेंगे कि रोड का जो हाइट रखा जाता है वो हमेशा बाढ़ तल से कम से कम 60 सेंटीमीटर ऊपर रखा जाता है। तो उस लेवल को जिस पर रोड का फॉर्मेशन होना है उस लेवल को हम लोग फॉर्मेशन लेवल कहते हैं। बात समझ में आ रही है ना? अब कैम्बर और ग्रेडियंट, इसको ध्यान समझना है।
और कर्व को। एक चीज और समझिए, पहले तो कर्व को हम लोग समझते हैं। देखिए जो शहरी सड़कें होती है ना, शहरी सड़कों का हिसाब कुछ अलग होता है। शहरी सड़कों में बर्म नहीं होते हैं। ये सड़क है, सड़क के अगल बगल का ये हिसाब जो होता है वो ऐसे होता है। इसको हम लोग ध्यान समझिएगा, ऐसे सड़क बनती है शहर वाली, और शहर में इधर दुकान मकान, यहाँ पे ऐसे ऐसे दुकान मकान होते हैं पूरे, ऐसे दुकान या मकान होते हैं, ऐसे पूरा नहीं कि पेड़। शहर में देखें कि सड़कों के किनारे पेड़ लगा हुआ है, तो यहाँ से दुकान मकान बनना शुरू हो गए, क्योंकि शहरों में जगह कमी होती है, इतना चौड़ा चौड़ा जगह, ये बाहरी मतलब शहर के बाहर की सड़कों की बात हो रही है। अगर इनकी बात करें तो यहाँ पर इस जगह पे, इस इस जगह को हम लोग फुटपाथ कहते हैं। इसको क्या कहते हैं हम लोग? फुटपाथ, मतलब पैदल चलने वालों लोगों के लिए ये जगह बनाई गई है। और यहाँ पर कौन चलते हैं? यहाँ पे गाड़ियां चलती हैं। तो ये पेवमेंट के बाद बर्म की जगह पर सीधे क्या हो जाता है? फुटपाथ हो जाता है शहरी सड़कों में। यानी इनको हम लोग कहते हैं कि ये कौन सी सड़कें हैं? ये टाउन रोड हैं, यानी शहरी सड़कें हैं, ठीक है ना, नगरीय सड़कें जिसको बोल सकते हैं, शहर के अंदर की सड़कें। अब एक चीज देखिएगा यहाँ पे कि ये फुटपाथ कैसे हो सकता है। अच्छा फुटपाथ में, अच्छा पानी कहाँ जाएगा सड़कों का? तो यहीं पर, यहीं पर देखे होंगे पटिया वगैरह, सड़क के अंदर देखेंगे पटिया वगैरह या जाली वगैरह लगा दी जाती है, जिससे यहाँ सड़क का पानी, यहाँ पे देखे होंगे ऐसे नीचे असल में लगा रहता है नीचे सीवर, ऐसे समझिएगा ध्यान से, यहाँ पे मैं समझा दे रहा हूँ चीजों को। ये सीवर है, सीवर से एक पाइप ऐसे कनेक्ट रहती है, यहाँ पे रहती है नाली, ऐसे नाली, और नाली में ऐसे ये कनेक्ट रहता है आपका सीवर। ऐसे समझिए बात को, पूरा हिसाब। ये अभी आप सीवर वाला सिस्टम जब पढ़ाते हैं हम पीएचई में या Waste water engineering, तब आप समझते हैं। तो ये होती है नाली ऐसे। अब सड़कों से जो पानी आएगा वो सीधे इस नाली में गिरेगा, कचरा वगैरह यहाँ जमा होता है, छन करके पानी जब यहाँ पहुंचता है तो वही सीवर में चला जाता है, और सीवर से फिर आगे इसको पास करा। सड़क के नीचे बड़े बड़े सीमेंट कंक्रीट के पाइप डाले गए रहते हैं जिनको सीवर बोलते हैं, ठीक है ना। कई चीजों के पाइप वो बनते हैं, केवल सीमेंट का ये जरूर नहीं है। मतलब ये समझिएगा कि ये नाली के ऊपर रखी गई रहती है ऐसे जाली पतली सी, बात समझ आ रही है ना। तो इस जाली को हम लोग, या इस इस पूरे को जो जालीदार ऐसे नाली बनी रहती है सड़कों पे, देखिए ना ऐसे बगल बगल में नालियां बनी रहती है, उसके ऊपर पटिया रख दिया जाए, जाली रख दी जाए, तो इस नाली को हम लोग कहते हैं गटर। इस नाली को हम लोग क्या कहते हैं? गटर। बात समझ आ रही है, क्या कहते हैं इस नाली को? गटर कहते हैं। लेकिन लेकिन यहां ध्यान समझिएगा, लेकिन अगर यही सड़क ऐसे हो, ध्यान समझिएगा इस चीज को, अगर यही सड़क ऐसे हो और सड़क के बाद ऐसे थोड़ा सा उठा करके ऐसे बनाया जाए इस टाइप से, और फिर यहां से उठा करके ऐसे बनाया जाए, यहाँ आप समझिएगा जरा ध्यान से, ऐसे तो इसको यहाँ पे सड़क को ऐसे उठा दिया गया ऐसे, और देखिए यहाँ पे ये है गटर, और यहाँ पे जालियां जो है ना वो ऐसे लगाई जाती हैं, वर्टिकली लगाई जाती हैं, वर्टिकली जालियां लगाई जाती हैं। इसमें भी क्या होता है, सड़क का पानी जो है इन जालियों से होता हुआ अंदर यहाँ पे बना रहता है क्या आपका, फिर वही चैम्बर, और चैम्बर से फिर ये पानी कहाँ चला जाता है, इस सीवर में चला जाता है। तो ये ऐसे ये जो बनाए जाते हैं ऊंचा कर दिया जाता है यहाँ पे, ये जो ऊंचा कर दिया जाता है ताकि ये जो गाड़ियां हैं वो फुटपाथ पे ना आए। इसमें देखिए गाड़ी कई बार फुटपाथ पर आ जाती है। अब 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 भाईजान गाड़ी चला रहे होंगे फुटपाथ पर, लोग से चढ़ा देंगे वो, तो इसलिए भाईजान के जैसे लोगों के लिए इसको उठा दिया गया, उठा दिया गया कि अगर फुटपाथ पर कोई चल रहा है तो गाड़ियों के चपेट में होना है, गाड़ियां उस पर न चढ़ने पाए। तो इस उठे हुए जगह को हम लोग बोलते हैं क्या, कर्व। इस उठे हुए जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, कर्व बोलते हैं। बात समझ में, यही ये एक कर्व है, कर्व नहीं कर्व, ये अलग चीज है, कर्व अलग चीज है। आपको अगर बात समझ में आ रही होगी, ये आपका कर्व है। कर्व इस वर्टिकल वर्टिकल इसको गटर को कहते हैं। तो गटर हॉरिजॉन्टल वाले को कहते हैं, और जो वर्टिकली नाली बनाई गई है जिससे फुटपाथ, अच्छा ये कितना उठा रहता है, कर्व 10 से 15 सेंटीमीटर तक क्या किया जाता है, सड़क के तल से 10 से 15 सेंटीमीटर ऊपर उठा दिया जाता है, तो जिससे गाड़ियों के चढ़ मदद मिलती है। अब एक चीज और है कि ये भी एक चीज ध्यान रखिएगा कि सड़कों में, ये हमेशा ध्यान रखिएगा, जिन सड़कों पर कर्व की व्यवस्था नहीं है, देख अभी मैं बात करूंगा उस पर, लेन वगैरह पर, सड़क की लेन क्या होती है उस पर बात करेंगे। अच्छा कर्व पहले समझ लिए, अभी हम उस पर बात करते हैं। कर्व आपने समझ लिया कि कर्व क्या होता है, बात समझ में आ गई। अब कैम्बर क्या होता है और ग्रेडियंट, इसको समझिएगा। सड़कों पर पानी के निकासी के लिए इनको बाहर की साइड में सड़कों को किनारे की तरफ एक ढाल दे दी गई, तो इस ढाल को हम लोग कहते हैं कैम्बर। ध्यान रखिएगा, इस ढाल को कहते हैं कैम्बर, मतलब ये जो ढाल दी गई है उस ढाल को हम लोग कहते हैं कैम्बर। कैम्बर देखिए, जितनी खराब सड़क होगी जिस पर पानी निकलने में दिक्कत होगा, कैम्बर उतना ही ज्यादा देना पड़ेगा। जितनी ही खराब सड़क होगी पानी निकलने में दिक्कत देगी, कैम्बर उतना ही ज्यादा देना पड़ेगा। बात नहीं समझ में आई कैसे? अरे भाई कंक्रीट की सड़क है तो कैम्बर हल्का सा भी रहेगा तो पानी निकल जाएगा। बिटुमिन या डामर की सड़क है तो कैम्बर आपको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। इसी तरह से अर्देन रोड है, यानी वाटर बॉन्ड मैकेडम है तो, और अर्देन रोड है मतलब एकदम मिट्टी वाली सड़क है तो वन इन ट्वेंटी फाइव का अभी सब बताते हैं हम कैम्बर वैम्बर क्या होता है। एक चीज और जान लीजिए पहले, उसके पहले हम लोग, अच्छा इस पर अभी चर्चा करेंगे। कर्व क्या है समझ गए, ये वाली नाली को कर्व कहते हैं। अब ये आपका कैम्बर और ग्रेडियंट पर अभी बात करते हैं, उसके पहले एक चीज हम लोग समझ लें रोड लेन के बारे में। रोड लेन, जो सड़क की चौड़ाई होती है उसको रोड लेन कहते हैं। सड़क की चौड़ाई को हम लोग रोड लेन कहते हैं। बात समझ में आ रही ना? रोड लेन में अगर सिंगल लेन की रोड है, सिंगल लेन, सिंगल लेन मतलब केवल एक एक चौड़ाई रखनी है, तो वो कभी भी तीन दशमलव सात पांच मीटर से कम नहीं होना चाहिए। मतलब अच्छा, भारत में जो गाड़ियां होती हैं, गाड़ियां, उनकी मैक्सिमम चौड़ाई जो अलाउड है ना वो 2.4 मीटर अलाउड है। मैक्सिमम चौड़ाई कितनी अलाउड है? 2.4 मीटर। मैं इसको मिटा रहा हूं जरा सा, ऊपर वाला, अभी कर्व वाले को नहीं मिटाया हूं, ठीक है ना। यहां समझिएगा जरा ध्यान से पूरा। तो ये जो 2.4 मीटर है गाड़ियों की मैक्सिमम चौड़ाई हो सकती है, चाहे कितनी भी बड़ी गाड़ी हो, इससे बड़ा नहीं। बहुत रेयर केस में जब होता है तो वो स्पेशल अरेंजमेंट होती है। इतने चौड़े से ज्यादा आपको गाड़ी की चौड़ाई नहीं रखनी है। तो मान लीजिए इतना है तो उसको जाने के लिए सिंगल लेन की रोड जो बनी 3.75 मीटर, बट यहाँ पे अगर मान लीजिए सिंगल लेन की रोड है तो 2.4, 2.4, 2.8 हो गया ये, तो क्या दो गाड़ियां एक साथ जा पाएंगी या उधर से एक आ रही तो आ पाएगी? ऐसा नहीं हो सकता है। इसलिए सिंगल लेन की सड़कों पर बर्म अति आवश्यक है। बर्म, और बर्म कितने होते हैं, बर्म की चौड़ाई कितनी अगर पूछा जाए तो बर्म की चौड़ाई 2.5 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए। बर्म का मतलब ये चौड़ाई 2.5 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये सर्विस लेन की तरह काम करता है, सर्विस लेन की तरह। और सर्विस लेन में एक गाड़ी की चौड़ाई अगर 2.4 मीटर है तो बर्म उससे कम अगर रहेगा तो उसको सर्विस कैसे, मान लीजिए कोई गाड़ी रास्ते में खराब हो गई चलते चलते, तो आप उसको रोकेंगे कहाँ? अरे सिंगल लेन की रोड है तो ले जाके बर्म पे खड़ा कर दीजिए। तो बर्म कम से कम 2.4 मीटर से ज्यादा होना चाहिए, इसलिए बर्म जो होता है वो 2.5 मीटर कम से कम रखा जाता है, 2.5 मीटर कम से कम रखा जाता है। बात समझ में आ गई ना? तो ये सिंगल लेन की रोड हुआ। अगर डबल लेन है, डबल लेन है, डबल लेन, तो इसका चौड़ाई देखिए सीधा सीधा। अब सिंगल के बाद समझिएगा ध्यान से, सिंगल के बाद जितने लेन की रोड हो वो टू इंटू थ्री पॉइंट फाइव रख लीजिए आप, टू इंटू थ्री पॉइंट फाइव। जैसे डबल लेन का रोड कितना होगा, सात मीटर। अब ट्रिपल लेन हो तो, ट्रिपल हो तो या मल्टी हो तो, ट्रिपल हो तो दस दशमलव पांच मीटर, तीन से गुणा किए हैं इस बार उसी तीन दशमलव पांच में। इसी तरह मल्टी लेन में हर लेन के लिए साढ़े तीन मीटर बढ़ा सकते हैं, लेकिन केवल एक ही लेन हो तो वो तीन दशमलव सात पांच से कम नहीं। दूसरी जरूरी बात, दूसरी जरूरी बात कि ये सात मीटर की डबल, देखिए अब थोड़ा सा डेटा पर ज्यादा फोकस करने लग रहे हैं, हम भूल जा रहे हैं कि हम जेई नहीं पढ़ा रहे हैं, बट इतना ध्यान रखिएगा जरा चीजों का कि अगर सात मीटर डबल लेन में, हम केवल डबल लेन की बात करें तो डबल लेन में अगर डबल लेन में केवल अगर ऐसा हो कि ऐसा वाला कर्व हो, और वो एक पहले वाला हो सकता था गटर वाला, तो गटर वाले में यार देखो थोड़ा बहुत चढ़ाने का सुविधा है गाड़ियों को, तो वहां के लिए तो सात मीटर ठीक है डबल लेन के लिए। लेकिन अगर डबल लेन में कर्व वाली रोड है तब आपको साढ़े सात मीटर रखना पड़ेगा। क्यों? आपने कहा कि सर हमें बर्म की सुविधा क्यों दी गई, वो सर्विस लेन का काम करे। क्या कर्व वाली सड़क में सर्विस लेन होते हैं? क्या कर्व वाली सड़क में ये इस पर गाड़ी चढ़ेगी? नहीं चढ़ेगी। तो इस ऐसे रोड में जिसमें किनारे किनारे क्या कर दिए जाएं, मतलब कर्व दे दिए जाएं, उनमें थोड़ा सा सड़क को और चौड़ा बनाइए, मतलब सात नहीं साढ़े सात बनाइए, ताकि आपका काम हो पाए, उस पर चढ़ाना ना पड़े। और अगर शोल्डर वाला रोड है तब दो मीटर का आप सात मीटर भी रखेंगे तो काम चल जाएगा। लेकिन अगला में साढ़े दस, फिर उसके बाद साढ़े तीन साढ़े तीन जोड़ते चले जाइए, वो आपका काम हो जाएगा। बात समझ में आ रही है ना? मतलब सड़क का लेन का हिसाब समझे, एक लेन की सड़क कम से कम तीन दशमलव आठ मीटर होनी चाहिए, दो लेन की है तो साढ़े तीन गुणा दो कर देंगे, तीन लेन की है साढ़े तीन गुणा तीन। बस डबल लेन में ये ध्यान रखना है कि कर्व वाली सड़क को सात से बढ़ा के साढ़े सात कर देनी है, नॉर्मल गटर वाली सड़क है तो उसको सात ही मीटर रहने देंगे। बात समझ में आ गई ना? तो ये हिसाब हो गया आपका किसका, इसका आपका कर्व वाला का, और लेन सिस्टम आपने समझ लिया सड़क का, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कैम्बर की। कैम्बर में क्या हिसाब है सब समझ लेते हैं एक साथ। और देखिए जब भी ऐसे क्वेश्चन पूछे ना इस चैप्टर से, तो डायग्राम बना के बताएंगे ना तो नंबर पूरा अच्छे से मिल जाता है। जैसे कर्व वगैरह पूछा तो ऐसा हल्का सा रोड बना करके उसमें कर्व दिखा दीजिए, तो उससे क्या होता है अच्छा रहता है, ठीक है ना। अब अब बात करते हैं हम लोग कैम्बर की। अब कैम्बर में हिसाब समझिएगा, कैम्बर को हम लोग कहते हैं क्रॉस स्लोप या अनुप्रस्थ ढाल। सड़क की चौड़ाई की दिशा में ढाल होती है उसको अनुप्रस्थ ढाल कहते हैं। कैम्बर क्या होता है, ये सड़क है तो सड़क में इधर की तरफ ढाल, इधर की तरफ जो ढाल दी गई है जिससे पानी फटाक से निकल जाए, उनको कहते हैं हम लोग, उस ढाल को, उस ढाल को कैम्बर कहते हैं, ढाल को कैम्बर कहते हैं। और सड़क का जब सबसे ऊपरी बिंदु होता है, जैसे सड़क यहाँ नीचे यहाँ बीच में, इस सबसे ऊपरी बिंदु को हम लोग कहते हैं क्राउन। इस सबसे ऊपरी बिंदु को क्या कहते हैं हम लोग, क्राउन कहते हैं। और कैम्बर इधर की ढाल को कहते हैं। अब कैम्बर डिफरेंट टाइप्स के रोड के लिए कितना होता है, कैम्बर और रोड टाइप, रोड टाइप। अगर मेटालिक अच्छा रोड है तो Concrete की रोड अगर है Concrete की, तो उसके लिए जो कैम्बर होता है वो वन इन सिक्सटी का भी चलेगा। कैम्बर जो होता है वन इन सिक्सटी का भी चलेगा, किसके लिए, Concrete की रोड के लिए। इतना आपसे पूछा नहीं जाएगा, लेकिन आगे एग्जाम में बहुत जरूरत पड़ने वाली है आपको। Concrete की रोड है तो, अगर ये बिटुमिन की रोड है तो, बिटुमिन की रोड है तो बिटुमिन, तो उसके लिए वन इन फिफ्टी का। इसी तरीके से अगर वो रोड जो है वो वाटर बॉन्ड यानी मैकेडम रोड है तो, यानी आपका इसको लिख लीजिए ऐसे मैकेडम रोड है तो उसके केस में ये वन इन फोर्टी, और अगर अर्देन रोड है मतलब मिट्टी की कच्ची रोड है जिसको कच्ची रोड कहते हैं, अर्देन रोड, तो उसके लिए वन इन ट्वेंटी फाइव। ये लगभग कैम्बर की वैल्यू है इन सड़कों के लिए। कैम्बर देखिए घटता जा रहा है ऊपर कंक्रीट के लिए और बढ़ता जा रहा है नीचे इसके लिए। कैम्बर का काम क्या होता है, मेन मेन फंक्शन जो होता है उसका है draining out water from road, draining out water from pavement, pavement मतलब इसका मेन काम क्या होता है, camber is nothing but a cross slope which have a function to drain out the water from pavement. मतलब कैम्बर का काम क्या है आपने समझ लिया, पानी को हटाना। क्या कर्व जहां पर दिए जाते हैं, कर्व मतलब जहां पे कर्व दिए गए हों, कर्व मतलब अभी समझाएंगे हम कि सड़कों पर जब कर्व तो वहां पे कैम्बर नहीं होता है। सड़कों पर जहां कर्व दिए जाते हैं वहां कैम्बर नहीं होता है, उस पर अभी बात करनी है, सड़क का कर्व का पॉइंट अभी पढ़ना। अभी के लिए हमको ये समझ में आया कि कैम्बर किन सड़कों के लिए कितना रखना चाहिए और कैम्बर और क्राउन में डिफरेंस क्या। Crown is the top most point on the road surface and camber is cross slope on road surface. मतलब सड़कों की सतह पर जो अनुप्रस्थ ढाल होती है उसको हम लोग कहते हैं कैम्बर, और कैम्बर की वैल्यू अलग अलग। And the another thing is gradient. Gradient, अब ग्रेडियंट की बात करें तो ग्रेडियंट देखिए अभी आपने बोला कैम्बर को कि कैम्बर क्रॉस स्लोप है, तो ये जो होता है वो लॉन्गिट्यूडनल स्लोप होता है, ये अनुप्रस्थ ढाल है, ये अनुदैर्ध्य ढाल है। लॉन्गिट्यूडनल स्लोप को ही हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेडियंट कहते हैं। सड़क ऐसे सीधे जा रही थी और कभी चढ़ रही है कभी उतर रही है पहाड़ी पर, इन जगहों पर, ऐसी जगहों पर, मतलब कहीं भी कभी चढ़ रहा है कभी उतर रहा है सड़क। ये तो ये तो सड़क की चौड़ाई में ना बदलाव हुए हैं। सड़क पे ऐसे ऐसे सड़क थी, बीच में हल्का सा उठा दिया गया ताकि पानी साइड से, तो ये चौड़ाई की दिशा में ढाल है, लेकिन ये जो लंबाई की दिशा में ढाल है उसको ग्रेडियंट बोलते हैं। लंबाई की दिशा में ढाल को ग्रेडियंट बोलते हैं। तो ग्रेडियंट में हिसाब क्या क्या है, एक चीज जान लीजिए, ग्रेडियंट जो होता है वो क्यों दिया जाता है, किसी ऊंचाई पर पहुंचने के लिए या किसी ऊंचाई से उतरने के लिए तो ग्रेडियंट दिया जाएगा। ग्रेडियंट क्यों दिया जाएगा, किसी ऊंचाई पर या तो पहुंचना हो या तो किसी ऊंचाई से हम लोगों को उतरना हो, उसी केस में तो ग्रेडियंट दिया जाएगा। तो ग्रेडियंट देखिए इस हिसाब से जब बांटा जाएगा तो ग्रेडियंट होते कितने टाइप के हैं, तो मैं ऊपर मिटा के इसको समझाता हूँ ग्रेडियंट कितने टाइप के हैं, इसको ध्यान समझिएगा आप लोग। I think ये सारा चीज हो चुका होगा आपका, तो अब हम लोग बात करते हैं अलग से ग्रेडियंट का, ठीक है ना। कैम्बर वगैरह की कहानी समझ में आ गई होगी, अब हम लोग ग्रेडियंट की बात करते हैं।
ग्रेडियंट की बात करता हूँ। ग्रेडियंट देखिए होते हैं असल में, इसको हमने क्या लिखा था, इसको हमने लिखा था लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल स्लोप, ठीक है ना। इसका हिसाब क्या है, टाइप्स ऑफ ग्रेडियंट की अगर हम बात करें, टाइप्स ऑफ ग्रेडियंट, अच्छा इनका फंक्शन क्या होता है, फंक्शन मतलब क्या काम है, ठीक है, ये लंबाई की दिशा में ढाल है, तो किसी ऊंचाई पर पहुंचने या उससे उतरने के लिए ये ढाल का प्रयोग होता है। टाइप्स ऑफ ग्रेडियंट में सबसे पहला ग्रेडियंट होता है, सबसे पहला ग्रेडियंट जो होता है वो होता है मिनिमम ग्रेडियंट, मिनिमम ग्रेडियंट, ठीक है ना। अब ये क्या होता है, दूसरा हमने लिख दिया यहाँ पे रूलिंग, तीसरा होता है लिमिटिंग, सब ग्रेडियंट ही है। चौथा होता है आपका एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल, ठीक है ना। ये चार तरह के ग्रेडियंट होते हैं। एक बात बताओ दोस्त, सड़क जब भी ऐसे सीधे जाती है, ऐसे सीधे एकदम सड़क जा रही है, तो उसके अगल बगल में नाली होगी। सड़क का पानी जब नाली में जाएगा तो नाली में तो ढाल होनी चाहिए पानी में ना। अगर ये सड़क का लेवल ऐसे जा रहा है ऐसे, और नाली इसमें ऐसे, नाली ऐसे ढाल पे जा रही है पानी के लिए, तो पता चलेगा ना कि कुछ देर बाद नाली ऐसे चली जाएगी नीचे या सड़क रह जाएगा बहुत ऊपर। तो इसलिए सड़क को कम से कम इतनी ढाल तो हर जगह देनी चाहिए, हर जगह देनी चाहिए, ताकि नाली के साथ उसमें पानी का, जैसे नाली में पानी बहने के लिए ढाल देना पड़ेगा, तो उतना ढाल तो सड़क में रहना ही पड़ेगा ताकि वो नाली के साथ साथ चल सके। तो सड़क में आपको अगर कहीं उतरने चढ़ने की जरूरत नहीं भी है तब भी आपको हल्का सा ढाल देना पड़ेगा। किसके लिए? ताकि नाली के पैरेलल वो चलता रहे और उसमें प्रवाह क्या रहे, बना रहे। यानी आपने यहां से समझा कि मिनिमम ग्रेडियंट जो होता है वो होता है flow of water in drain. किसके लिए होता है? Flow of water, water in drain. और ये बड़ा ही कम रखा जाता है, जैसे वन इन टू फिफ्टी के नियर अबाउट, ये वन इन टू फिफ्टी के नियर अबाउट रखा जाता है, मतलब ढाई सौ में एक मीटर नीचे चला जाए, ढाई सौ मीटर आगे जाने पर एक मीटर नीचे चला जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मिनिमम ग्रेडियंट होता है, ढाई सौ से पाँच सौ भी उसको कर सकते हैं हम लोग। मतलब मिनिमम ग्रेडियंट क्यों? मिनिमम मतलब कम से कम इतना होना चाहिए, क्यों? ताकि नालियों में पानी का प्रवाह बना रहे, तब इतना रहेगा तो पानी का प्रवाह बना रहेगा, ठीक है ना। दूसरा है रूलिंग, इसको बोलते हैं रूलिंग ग्रेडियंट को नियंत्रक ढाल बोलते हैं। रूलिंग ग्रेडियंट को क्या बोलते हैं? मिनिमम को बोलते हैं न्यूनतम ढाल, रूलिंग को बोलते हैं हम लोग नियंत्रक ढाल। नियंत्रक का मतलब गाड़ी को बिना कोई एक्स्ट्रा एफर्ट डाले, देखिए गाड़ी को जब ऊंचाई पर चढ़ते हैं ना तो उसके इंजन पे असर पड़ता है। जब भी किसी गाड़ी को ऊंचाई पर चढ़ाएंगे तो उसके इंजन पर असर पड़ता है। गाड़ी के इंजन पर बिना असर पड़े हुए एकदम सामान्य तरीके से जिस अधिकतम ढाल पे चढ़ा जा सकता है उस ढाल को रूलिंग ग्रेडियंट यानी नियंत्रक ढाल कहते हैं। ऐसा देखा गया कि वन इन वन इन थर्टी से वन इन थर्टी का अगर ढाल रखा जाए तो ये नियंत्रक ढाल के लिए ठीक है। वन इन थर्टी की अगर ढाल रखी जाए तो ये नियंत्रक ढाल के लिए क्या है, ठीक है। बात समझ में आ रही है ना। अब पहाड़ी सड़कों पर नियंत्रण ढाल की अगर बात करें, जैसे ये नॉर्मल रोड पे है, लेकिन अगर पहाड़ी सड़कों पे बात करें तो ये वन इन ट्वेंटी होता है। बात समझ में, पहाड़ी सड़कों पर ये वन इन ट्वेंटी के आसपास होता है। क्लियर हो गई बात। ये है रूलिंग ग्रेडियंट का वैल्यू। रूलिंग ग्रेडियंट का मतलब होता है जिस पर गाड़ी के इंजन पर कोई भी असर ना पड़े। अब यदि इसी तरीके से बात, अच्छा ये बिना असर का हुआ, ये हुआ लिमिटिंग मतलब सीमांत ढाल। लिमिटिंग स्लोप का मतलब, लिमिटिंग ग्रेडियंट का मतलब सीमांत ढाल। ये रखा गया कि ठीक है सामान्य सड़कों पे अब ये सीमा है, इस पर गाड़ी पर असर पड़ेगा लेकिन इससे ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। लेकिन इसको रखा गया वन इन, ध्यान समझिएगा, वन इन ट्वेंटी रखा गया सामान्य सड़कों के लिए, और वन इन फिफ्टीन जो रखा गया वो किसके लिए रखा गया, वो पहाड़ी सड़कों के लिए रखा गया। कहा गया कि ये सीमांत है, इससे ज्यादा मत बढ़ाइएगा, इससे ज्यादा ढाल होने पर गाड़ी दिक्कत में आ सकती है, ठीक है ना, तो पीछे पलट सकती, कुछ भी दिक्कत आ सकता है, तो ये लिमिटिंग रखा गया। क्या यही अधिकतम है? तो एक चीज और जान लीजिए, अगला एक एक्सेप्शनल है। एक्सेप्शनल का मतलब विलक्षण, बहुत ही रेयर, बहुत दिक्कत में है कि हल्का चढ़ाना है तो चढ़ा दिए ले जाके, बात समझ आ रहे हैं। उस केस में पा-, अ, अ, मतलब फील्ड का वन इन फिफ्टीन और पहाड़ी सड़कों का वन इन ट्वेल्व रखा गया। इसको क्यों ऐसा, लेकिन इसके पीछे एक शर्त है, मतलब मैक्सिमम इसकी लेंथ जो रखी जाएगी वो हंड्रेड मीटर फॉर वन किलोमीटर। मतलब आप सड़क पर जा रहे हैं, आपको ये वाली ढाल मिली, मिनिमम वाली तो रहेगी ही रहेगी, मिनिमम तो किसी भी सड़क पे, लेकिन ये वाला ढाल मिला, आप आराम से ऐसे ले जाके चढ़ा गए गाड़ी। फिर लिमिटिंग वाला मिला, आप उस पर भी चढ़ाते चले जा रहे हैं, चलिए भाई कोई दिक्कत नहीं, लिमिटिंग वैल्यू है, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन जब एक्सेप्शनल वाला मिला, गाड़ी इसे चढ़ाएं आप देर करके, अच्छा चढ़ाते चले गए, चढ़ाते चले गए, चल, कुछ देर के तक चढ़ा, चढ़ा सकते हैं, लेकिन कुछ ज्यादा लंबा हो जाए तो फिर वो दिक्कत हो जाएगी। बात समझ में आ रही है ना? अरे हल्का सा चढ़ाना रहे तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो एक किलोमीटर लंबी सड़क में सौ मीटर तक यह है तब तक तो ठीक है, सौ मीटर से ज्यादा लंबा में एक्सेप्शनल ग्रेडियंट नहीं दिया जाएगा। एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल ग्रेडियंट की एक वैल्यू होती है कि वो ज्यादा से ज्यादा एक किलोमीटर सड़क लंबाई में सौ मीटर का ही दिया जा सकता है। बात समझ आ रही है ना? एक किलोमीटर सड़क लंबाई में सौ मीटर से ज्यादा एक्सेप्शनल ग्रेडियंट, एक्सेप्शनल जो एक्सेप्शन है उसका बात ही क्या करना। एक्सेप्शन का मतलब होता है अति वाला, जो एकदम विलक्षण हो, जो जल्दी दिया ना जाता हो, नहीं दिया जाता, लेकिन कुछ विकट परिस्थितियों में जहां जगह की कमी हो, ऐसे चढ़ाना हो, वहां दे दिया जाता है, लेकिन सौ मीटर से ज्यादा दूरी तक कंटिन्यू वो नहीं बना रहना चाहिए, उसको ब्रेक करिए फिर आगे जाके चढ़ाइए। मतलब ये चार तरह के ग्रेडियंट हुए। ग्रेडियंट लंबाई की दिशा में सड़क की ढाल को कहते हैं। ग्रेडियंट को दिखाने का तरीका वन इन एन के फॉर्म में है, या फिर आप ग्रेडियंट को परसेंटेज में, किसी भी ढाल को आप परसेंटेज में दिखा सकते हैं। जैसे कोई ढाल सपोज है वन इन ट्वेंटी फाइव की, तो इसको परसेंटेज में दिखाना है, सीधे आप करिए हंड्रेड बाई ट्वेंटी फाइव, ये सीधे परसेंटेज में चेंज हो जाएगा। हंड्रेड बाई का मतलब ऐसे कर सकते हैं कि one by twenty five into hundred. इसी तरीके से अगर लिखते हैं कि वन इन फोर्टी, तो इसको भी आप लिख सकते हैं one by forty into hundred. तो ये परसेंटेज में कितना है, फोर परसेंट की स्लोप है, ये परसेंटेज में दो दशमलव पाँच परसेंट की स्लोप है। बात समझ आ रही है ना? मतलब स्लोप को आप परसेंटेज में भी दिखा सकते हैं। जितना ज्यादा प्रतिशत उतनी ज्यादा ढाल, जितना कम प्रतिशत उतनी कम ढाल। बात समझ, वन इन ट्वेंटी फाइव की स्लोप ज्यादा होती है। देखिए आप ही ट्वेंटी फाइव मीटर आगे गए, एक मीटर चढ़ गए, ये ढाल हुआ। अगर यही ट्वेंटी फाइव के जगह पर आप ऐसे चालीस मीटर गए होते और ऐसे गए होते तो कौन सा एंगल कम होता? ये जो ढाल जा रही है यहाँ से यहाँ तक वाली, वो चालीस में एक की ढाल है और ये पच्चीस में। अच्छा बीस में एक होता तो, तो यही होता। तो ढाल देखिए चालीस में एक वाली काफी कम है, पच्चीस में एक वाली कम है, बीस में एक वाली और कम है। मतलब जैसे जैसे अगर इसको हम लोग देखा जाए तो नीचे जैसे जैसे जा रहे हैं ढाल बढ़ती जा रही है, नीचे जैसे जैसे जा रहे हैं ढाल बढ़ती जा रही है। बात समझ में आ रही है ना? तो I hope आपको इसमें से अब कोई पॉइंट ऐसा नहीं बचा होगा जो नहीं समझ में आया होगा कि आपका राइट ऑफ वे क्या है, फॉर्मेशन विड्थ क्या है, रोड मार्जिन क्या है, रोड शोल्डर क्या है, कैरिज वे क्या है, साइड स्लोप क्या है, कर्व्स क्या है, फॉर्मेशन लेवल क्या है, कैम्बर और ग्रेडियंट क्या है। ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब इस चैप्टर के कुछ और टॉपिक हैं जिनको हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप नोट्स में इसको देख करके सारे पॉइंट्स को अपने आप कवर कर जाइएगा और लेक्चर अच्छा लगे तो अपने और दोस्तों को लेक्चर के बारे में बताइए और सिलेबस जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगा, चिंता ना करें। हो सकता है कुछ दिन, दो चार दिन के लिए किसी जगह पे बिजी रहूं, बट मैं, अ, जल्दी ही सिलेबस आपका कंप्लीट करा दूंगा, बिलीव मी। तब तक के लिए धन्यवाद।